चाचोड़ा विधान सबाक्षेत्र के अंतरगत बीना गंज नगर में चल रही राम लीला महुसब में धनुष यग्ग की लीला देखने को दर्शकों का हुजूम उमढ पड़ा धनुष तूटते ही जयश राम की जयकारे गोंज उठे राम लीला के कलाकारों ने धनुष यग का मनोहरी मंचन कर दर्शकों की खूब वहवाही नूटी मंचन के नुशार राज़ जनक ने अपनी पुत्री सीता के स्वेमवर की घोशना की शर्त यह थी कि जो कोई भगवान परुश्राम के शिव धनुष को भंग करेगा उसी के साथ पुत्री वैदेही का विवाह होगा और होने देश भर के राजाओं को स्वेमवर में शामिल होने का निमंत्रन भीजा कोने कोने से शूरवीर राज राज कुमारा है सभी बारी बार से शिव धनुष को उठाने का प्रयास करने लगे किन्तु कोई धनुष को हिला तक नहीं पाया इसी स्वेमबर में मोनी विश्वामित्र के साथ प्रभूश्री राम और लक्षमन भी आये थे जब तमाम शूरवीर धनुष को हिला नहीं सके तो राजा जनक काफी दुखी हो गए कि उनकी पुत्री का विवाह कैसे होगा उन्होंने दुखी मन से शत्री राजाओं को लज्जा का हवाला दिया इसे पर लक्षमन ने जवाब देते हुए कहा राजा जनक प्रभूश्राम के होते हुए चिंता की जरूरत नहीं है इस पर मुनी विश्वामित्र के आदिश पर प्रभूश्राम ने धनुष को एक हाथ से उठा लिया और प्रतिंचा चड़ा दिया धनुष तूट गया यह देख राजा जनक प्रसंद हो गया माता सीता ने प्रभूश्राम को बर्माला पहनाई धनुष तूटते ही दर्शकों ने जयश्राम के जयगोश लगाए इस राम लीला में बड़ी संख्याम अश्रोता गण उपस्थित रहे और राम लीला मैदान खचा खच भरा जिसमें बीना गंज सहत है दूर दराज से भी लोग धनुष यगों को देखने पहुंचे चाचोडा से धर्मेंदर प्रेति की रेपोर्ट